हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो ट्रेंडिंग टैक्स वंस अगें यूर फेवरेट चैनल तो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए लेके आई हैं एससल आइडेंटिक्स बायोमेट्रिक्स सॉलुशन और इसका यह एंट्री लेवल वैरियंट है इसके जो है विचिस अर्लियर यूस्टो बीए एडेंटिक्स तो एड्सेवन का सक्सेसर जो है जो है यह फ्रेंड्स एससल की जो है one of the most interesting series है और काफी cost effective solution भी है इसकी खासियर सबसे बड़ी ये है कि इसके जो आप log का backup लेते हैं, means जो भी आपका attendance का जो backup आप लेते हैं, उसको आपको PC में export करने के लिए किसी भी तरह की software की जरुरत नहीं है so you can say that you can transfer your data to the PC without any software getting installed on your PC process, ये simple Excel के अंदर ही आप इसका backup ले सकते हैं, और जो है उसके बाद आप इसको जो आप import करेंगे तो वो as an Excel sheet आपका वहाँ पर open हो जाएगा so this is the most wonderful thing उसके अलावा जो एक चीज़ और attract करती है, that is कि इसकी जो price range है, 3-4 1000 की range में बहुत ही अच्छी biometric machine आपको यहां मिलती है और ESSL जो है वो बाकी pioneer brands जो है, उनके साथ ही जो है, industry के अंदर माना जाता है अपने quality products जो है, वो उपलब्द कराने के लिए, आईए अब हम इसको unbox करेंगे, इसे check करेंगे, इसके reviews देखेंगे और इसकी एक brief installation देखेंगे, उससे पहले friends हमेशा की तरह मैं आपसे request करना चाहूंगा, कि please हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजेगा, अगर आपको ये video अच्छा लगता है, तो इसे share जरूर कीजेगा अपने tech groups के अंदर और उसके लावा, like भी जरूर कीजेगा, क्योंकि friends अगर आप हमारे चैनल को subscribe करते हैं, then it will make sure कि आपको ये action जो है वो miss नहीं करते हैं, as trending tax is the only channel, जो आपको latest technology के technical points के साथ, आपको connect रखता है आपको कहीं भी कोई भी update चाहिए, you can also request that particular product or update to us, and we always consider that, और उसके लिए बाद हम जो है, आपके लिए customized solution भी लेके आते हैं तो ये product भी हमारे एक viewer ने जो है, हमें request किया था, तो हमने आपके बाद सुनी है, और हम आपके लिए आज ये product लेके आए हैं friends, चैनल को subscribe कीजे और आप जल्दी से आगे बढ़ते हैं तो ये friends, इस अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि हमारे को बॉक्स के अंदर क्या-क्या मिला है, let's move ahead and check what we have got into the box तो यहां पे box ओपन करने के बाद हमारे को एक user manual मिलता है biometric machine of course and the product looks good then stand USB cable and power adapter so these are the things we have brought into the box आए हागे बढ़ते हैं आए हागे बढ़ते हैं आए हागे बढ़ते हैं और बेखते हैं तो फ्रेंड अपसे पहले तो बात करते हैं biometric machine की build quality machine की अभी तक इस segment की machines के अंदर one of the best लग रही है और machine का weight अपने आप में बहुत कुछ कहता है this is one of the heaviest product in this segment और क्यूंकि अंदर components quality लगे हुए हैं तो वो बाहर भी नजर आता है आप देखेंगे यहां पर एक metallic finish के अंदर frame दिया गया है और finish overall product की बहुत ही जादा superior finish है बहुत अच्छा product इस segment के अंदर इस price range के अंदर आपको मिला है क्यूंकि अगर आप बात करें किसी भी three to four thousand rupees budget biometric machine की so I think you can't get better than this this is the best ever machine we have got in this segment और क्योंकि हमारे बिलकुल unbiased reviews होते हैं तो that's why हम आपको fact बताते हैं तो friends अगर हम बात करें machine की build quality की we have got a nice machine screen का size satisfactory है numeric keys input keys है those are also quite fine touch decent है speaker काफी यहां पे बड़ा दिया गया है so the volume will be loud machine के लिए sensor के लिए that is adequate and well placed उसके बाद अब हम बात करते हैं back panel की तो यहां पे beauty इसकी जो है वो यह है कि आपको सारी चीज़े जो है बहुत अच्छे से place इसके अंदर की गई है interface में हम देखते हैं जादा कुछ तो हमें नहीं मिला है but still we have got a USB connector here so that कि आप अपना data easily transfer कर सकते हैं without pen driver and SD card के बिना भी data को transfer कर सकते हैं with the help of this USB and DC connector यहां पे आपको दिया गया है so that आप अपना adapter इससे इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहां पे side में USB दिया गया है pen drive भी प्लग कर सकते हैं and with the help of card reader you may also mount the SD card with this with the help of the stand with the help of the stand user interface this is another good thing कि इस सेग्मेंट के अंदर जो है graphics जो है screen के जो colors है वो भी काफी better है तो आईए अब हम menu को explore करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या इसमें मिलता है menu जो है that is quite well placed menu यहां पे अगर आप देखें तो हमारे को user का first option मिलता है second thing department set करने के लिए option मिलता है third thing is your shift set and उसके बाद report then आपका system data management record or system info तो सब से पहले हम जो है user को register करते हैं यहां पे यहां पे add user के अंदर हम लोग जाएंगे और employee ID by default we have got one here numeric value or then we will have to insert the name for insert the name what you will have to do is you will have to long press the M or OK and then select the English here OK now what you will have to do अगर suppose मेरे को ABC डालना है तो यहां पे मैं 3 is for A then again I will press 1 is for B and again I will press 2 is for C so ABC यहां पे मैंने employee ID डाल दी है और अब जो है मैं नीचे आता हूं enroll fingerprint fingerprint इन्रोल करने के लिए जो हमारे को यहां पे यह protective screen दी गई है इसे remove करना पड़ेगा इसके उपर लिखा भी हुआ है और यह तो obvious बात है कि when you want to enroll your fingerprint then you'll have to remove this thing तो आपको यहां पे अपनी finger enroll करने के लिए मैंने select करा और इसने हमें कहा enroll fingerprint 1 तो यहां पे मैंने finger place करी second scan दोबारा place करी and third scan and it's all done यहां पे यह enroll हो गया है तो इसके बाद password अगर आप यहां पे देना चाहें कि अगर user की finger के अंदर कोई problem हो तो he can also insert his password but उसकेस में क्या है कि थोड़ा सा proxy या teaming up होके staff के उसका misuse होने का chance रहता है so it's better that you stick to the fingerprint only तो उसके बाद department आप यहां जे set कर सकते हैं और यहां पे मैं okay कर देता हूं अब हम आगे back में जाते हैं और check करते हैं whether it works or not यहां पे हमने finger place करी thank you और यहां पे आ गया है इसके अलावा friend जैसा मैंने आपको बताया display जो है वो अच्छा है उसके साथ-साथ speaker में भी जो volume है वो कहीं भी फट नहीं रही है speaker is also quite clear तो this is the manually option जहां पे आप जो है जाके और अपना user को register कर सकते हैं इसके अलावा एक बहुत अच्छी चीज जो इस machine में दी गई है वो मैं आपको explain करना चाहूंगा कि आप जो है reports में जाके download setting report को जब आप इसमें opt करते हैं तो इससे जो है आप अपनी USB के अंदर ले सकते हैं अभी यह कहा रहा है pen drive not found आपको simply यहाँ पर pen drive लगानी है download attendance setting report करना है तो जो setting report है वो आपकी attendance आपकी pen drive के अंदर आ जाएगी after that what you will have to do let me explain और यहाँ manual में भी उसे बहुत अच्छे से explain किया गया है तो यहाँ के अंदर download कर लेंगे then you will have to open it on your PC and when you open it on your PC you will get setting report like this इसमें क्या है आपको 3 shift मिलती है first one is your one shift second is your second shift and third one is your bell time ठीक है इसके अंदर भी जो first shift है आपकी that is first time zone second time zone and overtime तो suppose आपका जो staff है वो आपका morning 9 to 12 काम कर रहा है then they want the lunch of half an hour or one hour then again वो 1 to 6 काम कर रहा है तो इस तरीके से आप यहाँ पर manage कर सकते हैं second thing क्या है overtime करने वाले staff के लिए भी यहाँ पर option दिया गया है so that is a good thing और यही इस machine की सबसे बड़ी beauty है कि यहाँ पर आपको किसी भी तरह के software की जूरत नहीं है it is just plug and play report आपको download करनी है machine से setting report आपको यहाँ पर अपने हिसाब से आप value set कर सकते हैं कितने बज़े first time login होना है कितने बज़े आपकी lunch की shift start होनी है और कितने बज़े after lunch आपकी shift वापिस staff आके login करेगा और overtime के लिए भी आप यहाँ पर opt कर सकते हैं so this is the good thing इसको आप पूरा बना सकते हैं इसी तरीके से इसी के अंदर आपको holidays के लिए जो है dates यहाँ पी company के holidays जो company आपके follow करती है उस calendar से आप verify करके और यहाँ पे holidays के field को खाली छोड़ सकते हैं so इसमें क्या है कि आपको बहुत अच्छे से manually भी आप इसको customize कर सकते हैं इसमें आप अपना staff का जो है वो सारी details fill up कर सकते हैं और fingerprint आपके जो हैं यहाँ पे कस्टमाइजेशन की कमी नहीं है बट जो है software की आपको जरुवत भी नहीं है you can do it all on the excel itself और यह पूरा user manual आप पढ़ेंगे तो you can easily do all the things very nicely उसके अलावा भी आपकोई जरुवत हो so you may call us and ask us or you may type in the comment box also we will also provide you the answers for that और एक चीज और भी है कि box के अंदर जो है box के ऊपर भी customer care number जो है वो यहाँ पे mentioned है so that is another good thing कि आपको एक hotline number मिलता है जहाँ पे आप step by step machine को installation के लिए उनसे support ले सकते हैं so friends उसके अलावा आप जैसे मैंने आपको बताया था USB से भी connectivity की कर सकते हैं thumbs up product आप कभी भी इस segment की biometric machine लेना चाहें you may definitely go for it it is one of the most beautiful product I have ever seen in this segment और beautiful के साथ साथ one of the most useful product most easy product जो की बहुत easily customized हो सकता है और उसी तरीके से जो है आप जैसे मैंने आपको बताया है कि reports को आप manually setting reports को download करके आगे आप upload कर सकते हैं और अपना end of the month पे आप अपनी attendance को जैसे बाकी biometric devices में होता है download कर सकते हैं so friends this is one of the best product in this segment मैं फिर से आपको repeat करता हूं कि 3 to 4000 के segment में this is the killing product और इसके साथ साथ जो इसके rivals हैं उनकी भी अपनी कुछ खासियत है but still आपको एक complete package यहां पे बहुत अच्छी effective cost में मिलता है so you may definitely go for it and this is all we have into this product for you in this video अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे आपसे और request आपका भाई आपसे फिर से यही करना चाहेगा कि यार subscribe जरूर करो चैनल को और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like भी करो और share भी करो और आपको कोई भी ऐसा product है जिसके बारे में आप चाहते हैं कि हम वीडियो बनाके आपसे शियर करें don't hesitate just tell us we will definitely do that for you after all it's all about your love your affection you give to us और इसलिए हम लोग अब काफी हक से आपसे कहते हैं कि subscribe कीजे channel को हमें motivate कीजिए क्योंकि आपका प्यार और जो आपका affection है वो definitely एक बहुत बड़ा factor है हमारे motivation के लिए तो friends अगले वीडियो में फिरसे मिलेंगे till then bye bye and thanks for being a part of our channel trending tax